हलो दोस्तो जब भगवान स्रीराम ने कबीर दाजी को बेमिसाल संपती प्रदान की तो कबीर दाजी ने वो सारी संपती कासी के गरीबों में लुटा दिये अब कबीर दाजी के पास उस संपती में से कुछ भी सेश नहीं रह गया था जब कासी के पंडे पुजारियों को ये बात पता चला कि कभी दाजी दोनों हाथों से गरीबों को धन लुटा रहे हैं तब वे लोग एकत्रित होकर कभी दाजी के पास पहुँचे कभी दाजी ने देखा कि कासी के ब्रामण लोग आये हैं तो उन्होंने सबको प्रणाम किया, तब पुजारी बोले कभी दाजी सुना है, आप बहुत धन्वान हो गये हैं, आप गरीबों को बहुत सारा धन दे रहे हैं, क्या आपने कासी के ब्रामडों को धान का दिकारी नहीं समझा, किसी विदान पर सबसे पहला अधिकार हैं, परन्तु मेरे रगुनात बहुत धन्वान है, यह सब उनी की कृपा है, रगुनात जी ने कृपा करके मुझे इतने संपती प्रदान की और उनकी पुशनता के लिए, मैंने वो सारे संपती बाड़ दी, मैंने दान करते समय किसी की जाती नहीं पूछी, मेरे लिए तो सबी लोग समान हैं, क्योंकि सादू की जाती को पूछना एक अपराद है, मैं तो यह मानता हूँ, जात पात पूछे नहीं कोई, हरी को भजे सो हरी का होई, ब्रामण बोले अच्छे बात है, अब आपने जिस प्रिकार सबी को दान दिया, उसी प्रिकार हम ब्रामणों को कभी दान दीजिए, कभी दाजी बोले, मैं आपको अवस्य दान दे देता, परन्तो मैंने तो सारे संपती घरीबों को दान कर दी, अब मेरे पास कुछ भी नहीं है, आप चाहें मेरे घर के बीतर जाकर देख सकते हैं, तो ब्रामण बोले, हम कुछ नहीं जानते, आपने ज इस प्रिकार अन लोगों को दान दिया, उसी प्रिकार आपको हमें भी दान देना होगा, अनता हम यही पर आसन पर बैठ जाएंगे, और आपको भी कहीं नहीं जाने देंगे, कभी दाजी ने ब्रामणों को बहुत समझाया, कि अब मेरे पास धन नहीं है, परन्तो जाने के लिए मुझे पुना उन्हीं केसो बंजारे के पास जाना होगा, जिननोंने मुझे पहले धन दिया था, मैं यहां से जाऊंगा, तभी तो कुछ लापाँगा, इसलिए आप लोग मुझे यहां से जाने देजी ब्रामणोंने सोचा, बात तो ठीक, यहां से का अच्छा उसर प्राप्त हो गया कभी दाजी वहां से निकल कर पुना गंगा किनारे इस्थित जंगल में और अधिक गैराईयों में जाकर छिप गए कभी दाजी ने सोचा कि मेरे पास तो इन ब्रामणों को देने के लिए कुछ भी नहीं है राम जी सब को देते हैं इन ब् परन्तु कभी दाजी घर नहीं लोटे घर पर बैटे उन पुजारियों को लगने लगा कि कहीं कभी दाजी चक्मा देकर तो नहीं चले गए उनमें से कुछ लोग कभी दाजी को भाला बुरा भी कहने लगी अब साके थाम में भगवान स्री राम पुना कभी दाजी के ये भगवान स्री राम इस बार स्विम कभी दाजी का रूप बना कर आये इस बार भगवान हचारों बैल गारियों पर समान लात कर आये थे ब्रहमनों ने भगवान स्री राम को दूर से ही कभी दाजी के बेस में आते हुए देख लिया उन्होंने देखा कभी दाजी इस ब गया घर पहुचकर कभीरदाजी के पेस में आये हुए भगवान ने सभी ब्रामणों को प्रणाम किया ब्रामणों ने भी कभीरदाजी को खुव आसिर्वात दिया इसकी बाद कभीरदाजी ने सभी ब्रामणों को दान देना सुरू किया प्रतेख ब्रामण को कई किलो रावां किया काशी का कोई माधरी अचूटा नहीं रहा पहुथ कभी को दून वह हाथों से धन लुटाया कभीक दाजी के कभी कार्वरतने का कारी तुटा रता रहा उस समय ज़ित कर गरे तक लिए अरी से बाती कंडिक ने शर्ण कि अब सभी ब्रामडों को दान दिया जा चुका है परन्तों कभी दाजी तो वहां वन में अकेले बैटे हैं और पता नहीं इन ब्रामडों के डर से कितने दिनों तक भी बोगे प्यासे बैटे रहेंगे इसलिए अब कभी दाजी को वापस बुला लाना चाहिए यह विचार क कि भगवान ने इक ब्रामड का भीज बनाया और उस इस्थान की तरफ चल पड़े जहां कभी दाजी चिपे थे उधर वन में कभी दाजी ने अपनी तरफ एक ब्रामडों को आता देखकर उन्हों ने सोचा यह ब्रामड जरूर मेरी ही कोच में इस ओर आ रहे हैं कभी काड़ी के पीछे कौन चिपा है कभी दाजी ने कोई उत्तर ने दिया भगवान बोले अरे बैया यहां चिपकर क्या कर रहे हो जाओ वहां कभी दाजी के घर वहां कभी दाजी सबी लोगों को अन्य वस्त और पांच पास्वन मुंद्राय बाट रहे हैं तुम भी जा कर ले यह कहकर भगवान महां से चले गए कभी दाजी ने सूचा यह ब्रामपड क्या खेर रहे है मैं तो यहां बैटा उह हूं तो फिर मेरे घर में यह सब वहां मीठे कौन बाट रहा है क्या यह अब घरकर देखना पड़ेगा कि वहां क्या हो रहा है यह विचार कर कभी दाजी उन जाडियों से निकल कर अपने घर की तरब चल पड़े कबीर दाज जी ने कमचे से अपने मूं को शिपाते हुए मार्ग में बढ़ते जा रहे थे सभी लोग उनकी तारीफ कर रहे थे यह सब सुनकर कबीर दाज जी को बड़ा आशर हुआ कबीर दाज जी अपने घर पहुंचे घर पहुंचने पर कबीर दाज जी की मा बोली बेटा तो सुबह से कहां चल गया था कबीर दाज जी बोले मा मैं सुबह से नहीं तीन दिनों के बाद घर आया हूँ कबीर दाज जी की मा बोली क्यों मजा करता है बेटा तू तीन दिनों से तू यहीं पर तो था और नगरवासियों को अन्य धन बाट रहा था कभी दाजी बोले मा मैं सच कह रहा हूं मैं तो उन ब्रामडों को बहला कर यहां से चला गया था और तीन दिनों से गंगा के उस पार जंगल में चिपा था और मा बोली बेटा मेरे सामने तो तु तीन दिनों से ब्रामड़ो और नगरवासियों को धन बाट रहा है अब कभीदाजी को समझते देर नहीं लगी कि उनके रोप में भगवान राम आये और नगरवासियों को सब धन बाट रहे थे कबीरदाजी बोले मा मैं सच कहता हूँ मैं तो तीन दिनों से जंगल में छिपा हुआ था मा मैं समझ गया कि मेरे रोप में रगुनात ही है थे और नगरवासियों को धन बाट रहे थे कभी दाजी बोले मैं कितना अभागा हूँ मेरे रगुनाद मेरे पीछे से हमारे घर आए और मैं उनके दर्सन भी नहीं कर सका मेरे रगुनाद को मेरे खारण कितना कश्ट उठाना पड़ा अब पूरे कासी नगर में कभी दाजी की संत के रुप में प्रतिष्ठा होने लगी लोग सोसते थे वैसे तो कभी दाजी गरीवी में जीवन यापन करते हैं परन्तु अब दान करने को आते तो पूरे नगर को धन लुटा देते हैं पता नहीं इतना सब कुछ भी कहां से और कैसे लेकर आते हैं अब सभी लोग कभी दाजी को एक चमतकारी संत मारने लगे और दूर दूर से उनके भक्त उनके दर्शनों के लिए आने लगे नमस्कार दोस्तो